अपनी जरूरत खुद पूरा करने पर कितनी खुशी होती है ना किसान भाईयों और खुशी दोगुणी हो जाती है जब आप किसी और के प्रेळ ना बन जाते हैं आत्म निर्भर भारत की बाद तो आप जानते ही होंगे जो हमारे देश के प्रधान मंत्री जी ने कही थे, ताकि लोग आत्म निर्भर हो, किसी और पर आश्रत ना हो, स्वयम इतने सक्षम हो जाएं कि अपनी आवशक्ता का अविश्कार खुद कर, आत्म निर्भरता के सपने को साकार करें। किसान भाईयों, जरा सूचिये, यदि हमारे देश राजी के किसान भी अपनी रोजगार के साधन और खेती किसानी के लिए अपने कोशल के बलबूते पर कारी करने लगे, तो कितना अच्छा होगा। भारत का हर वक्ती, मुश्किल समय में भी एक दूसरे का सहरा होगा। देश के अन्न दाता भी इस अभियान से अच्छोते नहीं रहेंगे। हमारी 36 गर राज्यके एक ऐसे युवा किसान है जिन्होंने किराए की जमीन पर आदूनिक खेती की है। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आदूनिक हो या वैज्ञानिक खेती वो तो कई किसान कर रहे हैं। और साथियों इनकी खास बात ये है कि ये आत्म निर्भरता की राह पर चल पड़े हैं। और हमारे लिए और तमाम किसानों के लिए प्रेणा श्रोध बन चुके हैं। पबीर चन्राकर एक ऐसे युवा है जो विदेश में पढ़ाई के दोरान तै किये कि वे क्रीशी जगत में 36 गड़ के लिए अपने कौशल, सिक्षा और आत्म निर्भरता से कार्य करेंगे। इंगलेंड में जब वे भारत के ऊपर प्रोजेक्ट बना रहे थे तब उनका ध्यान एग्रिकल्चर की ओर गया। अब युवा किसान भायों के प्रेणा श्रोद बनने की राह पर चल पड़े और ग्रिशी जगत की बारीकियों और पहलों के बारे में जानने लगे। और ठान लिए कि हमारे 36 गर राज्य में यहां के वातावरण में ढलकर खेती करनी है। साथ ही नए स्किल्स के माध्यम से विभिन सबजियों, फलों या फसलों की खेती करने के लायक वातावरण स्वयम निर्मत करना है। किसान भाईयों किराई की जमीन लेकर पहले सबजियों की सफल खेती कर, आसपास की मंडी तक समित न रहकर, बाहर के मंडीयों तक सबजियों को पहुँचा कर मुनाफा कमाने वाले कबीर चंडरा कर, अपने साथ काफी किसान भाईयों का समूहू बनाकर जोडते चले 36 गड़ के छोटे से गाउं मुझ गहन से खेती किसानी के शुरुवात करने वाले कबीर चंद्राकर इनकी सफलता की कहानी से तमाम किसान भाईयों को प्रेना ज़रूर मिल रही होगी आधुनिक या विज्ञानिक माध्यम से कृषी विधी अपना कर ड्रिप एरिगेशन विधी मर्चिंग शिट का उपयोग कर राप्टिंग विधी का भी प्रयोग कर हर्याली के साथ साथ खुशहाली बिखेर रही है आत्मनिर्भर भारत की शुर्वात अन्न दाता किसानों के प्रेना श्रोद ग्राम मुझ गहन के किसान ने ये कर दिखाया है आज की यूवा किसान कबिर चंद्राकर ने ड्रिप एरिगेशन विधी का भी सहरा लिया समुह बनाकर क्रीशी विशशग्यों की सलाह बाजार के हिसाब से उत्पादन दैपार कर सफल क्रीशी करना यूवा किसान का धेय बन चुका है किसान भायों स्वयम जागुक होकर हमीं यूवाओं को प्रेवित करना होगा कि वे खेती के महत्व को समझे 36 गर राज के छोटे बड़े सभी गाओं के खेती हर किसानों को वक्त के साथ कदम से कदम बला कर चलना होगा पुरानी वीधियों के साथ साथ नए और अत्याधुनिक वीधी को अपना कर उत्पादन में व्रद्धी करनी होगी जैसा आज के हमारे किसान भाई कर रहे है कभी चन्राकर जी, मिर्च की खेती, टमाटर की खेती, लौकी जैसे तमाम सब्जियों का व्रिहद पात्रा में उत्पादन कर रहे है और बहरी राज्यों के साथ भारत के बहर भी इन सब्जियों को भेच कर हमारे राज्य के नए युग के क्रिशक के रूप में उभर कर हमारे सामने आ रहे है क्रिशी जगत में नई वीदियों का स्वागत करते हुए स्पेलियर ट्रेनिसिंग सिस्टम पलो के सफल उतपादन के लिए ट्रिपल लेयर बैगिंग माध्यम से उतपादन का लाब ले रहे है किसान भाईयों नई पीड़ी के किसान हो या पुराने पीड़ी के किसान नई वीदियों को अपनाने वाले किसान हो या पुराने वीदियों को अपनाने वाले किसान अब वक्त है वक्त के साथ चलने का पुरानी वीधी के साथ साथ नए वीधियों को भी स्थान देने का ताकि हमारे किसान भाई जादा से जादा उत्पादन कर लाब ले पाए ग्रिप सचाई वीधी की बात करे तो भूमी, जल, मौसम और फसल का अध्यन कर कम दबाव और नियंतर के साथ खसलों की जड़ों तक उनके आवशक्ता के अनसार एक समान पानी देना, डिप से चाई या डिप एरिगेशन कहलाता है मल्चिंग शिट के उप्योग की बात की जाए तो इससे मिट्टी के सतह में नमी संरक्षित रहती है घरपतवार को भी नियंतरत किया जा सकता है जैसे तमाम लाब किसानों को मिलते हैं जब वे मल्चिंग शिट का उप्योग करते हैं ग्राप्टिंग वीधी काफी प्रशलित और मशूर वीदियों में शुमार है जिसे कलंब बांधने की तकनीक के नाम से भी जाना जाता है फलों का उत्पादन हो या सबजी या अन्यफसलों का इन तकनीक इन वीधियों के उप्योग से प्रिशिक शेत्र में प्रांती आ सकती है किसान भायों, कबीर चन्राकर जी इस तरह की खेती करके आज एक उदाहरन साबित होए है नए वीधियों, तकनीकों को अपना कर, खेती करने का आप भी प्रयास करें ये छोटा सा कदम भी आगे चल कर एक नए मुकाम की ओर हमारे 36 गड़ के किसान को लेचलेगा इस प्रकार क्रिशी जगत में, आत्म निर्भरता की पहल कर, विभन्द किसानों में जागरुपता और आर्थिक लाब के अवसर, सामने लाने वाले मुझ गहन ग्राम के युवा किसान भारी सच मुझ हमारे लिए प्रेन आश्रुत हैं जिन्होंने खेती के महर्व को स्वयम समझ कर, दूसरों को भी समझाया है और सफलता पुर्वक उत्पादन कर रहे हैं झाले मुझ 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